Mai school ja raha tha को इंग्लिश में क्या कहते हैं, ये आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे और इसका english translation भी सीखेंगे। इसकी इंग्लिश होती है I was going to school. I was going to school. तो चलिए सीखते हैं कि ये किस नियम पर ट्रांसलेट हुआ है। तो देखिए दोस्तों, जिस भी हिंदी वाक्य के अंत में रहा था रहता है वो पास्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस का सेंटेंस होता है और पास्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस के अफर्मेटिव सेंटेंस को इंग्लिश में ट्रांसलेट करने का नियम है, पहले सब्जेक्ट लिखेंगे। इस वाक्य में सब्जेक्ट है मैं, जिसको इंग्लिश में आई कहते हैं, पहले आई लिखेंगे, उसके बाद वाज या वर। तो आई के साथ हमेशा वाज रहता है। उसके बाद यदि सेंटेंस नेगेटिव होता तो इसके बाद नॉट लिखते हैं। ये सेंटेंस अफर्मेटिव है तो इसमें नॉट नहीं लिखेंगे। उसके बाद वर्ब के साथ आईएनजी, तो इसमें वर्ब है जाना, जिसको इंग्लिश में गो कहते हैं, गो के साथ आईएनजी हो जाएगा गोइंग। उसके बाद जहाँ भी जा रहे थे उससे पहले टू लिख करके वो चीज़ लिख देंगे। I was going to school इसी नियम पर बना है। दोस्तों इसी तरह से थोड़े थोड़े समय में हिंदी वाक्य का इंग्लिश मतलब और उसे इंग्लिश में ट्रांसलेट करने का नियम सीखते रहने के लिए नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।